Hello and welcome. Today we will discuss about daylight harvesting technology. आज का जो टॉपिक है वो कंपैरेटिवली छोटा होने वाला है, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। देखिए, recently ministry of science and technology ने एक रेयर StartUp को फंडिंग दी है जिसका नाम है Skyshade Daylight Private Limited, और ये काम कर रही है Daylight Harvesting Technology के अंदर। क्या होती है Daylight Harvesting? सिंपली ये जो टर्म है ये बता रही है कि जो डे लाइट है उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करना और ऑफिसेज और घरों के अंदर जो आर्टिफिशियल लाइट है उसका इस्तेमाल घटाना। तो ये एक ऐसे टेक्नोलॉजी है, एक ऐसा StartUp है जिसमें जैसे जैसे लाइट की इंटेंसिटी, सनलाइट की इंटेंसिटी बढ़ेगी दिन के अंदर, वैसे वैसे ये जो फोटो सेंसर्स हैं, जो लाइट का कंजम्पशन है, इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन है, उसको घटा देंगे। इसका फ़ायदा क्या होगा? देखो, मेनली इसके दो फ़ायदे होंगे। एक तरफ तो इलेक्ट्रिसिटी बचेगी, ठीक है, बिजली का बिल कम आएगा, और दूसरी तरफ it will reduce carbon footprint. Very important terminology. क्या होता है कार्बन फुटप्रिंट? देखिए, जब भी थर्मल एनर्जी का प्रोडक्शन किया जाता है तो वो जनरली कोयले से होती है, और हमारे देश के अंदर ऑलमोस्ट 70% जो बिजली है वो थर्मल एनर्जी है। तो जब कोयला बर्न होगा, जलेगा, तो बहुत सारे carbon dioxide type green house gases छोड़ेगा, जिसकी वजह से जो अर्थ का टेम्परेचर है वो बढ़ेगा और एज ए होल अर्थ के ऊपर कार्बन फुटप्रिंट बढ़ेगा। तो ये जो टेक्नोलॉजी है इलेक्ट्रिसिटी बचाएगी, और इलेक्ट्रिसिटी अगर हमारी बचती है तो उससे एनवायरनमेंट को भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो इसी एवज में एक एमओयू साइन किया गया है कंपनी और टीडीबी, जो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड है, उसके बीच में एक एग्रीमेंट, एक एमओयू साइन हुआ है, जिसके तहत जो टीडीबी है वो 5 करोड़ रुपए प्रोवाइड करेगा Skyshade कंपनी को, और Skyshade जो कंपनी है वो टेक्नोलॉजी तैयार करेगी जिसमें बेसमेंट का इल्यूमिनेशन 24/7 होगा। अब बात करते हैं Daylight Harvesting Technology है क्या। देखिए, इंट्रोडक्शन मैंने आपको दे ही दिया है कि मेन मोटो क्या है इसका, जो सनलाइट है उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करना। So the objective is to minimise the amount of artificial light, artificial light का इस्तेमाल कम करना and reducing the electricity cost, और इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट को घटाना, और साथ ही साथ एनवायरमेंटल जो डैमेज है उसको भी कम करना, एक क्लीन एनर्जी का इस्तेमाल करना।
ठीक है, तो आगे देखते हैं। So the main aim is to bring natural sunlight inside the rooms, कि रूम्स के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल सनलाइट आए। देखिए इसके लिए भी प्रॉपर टेक्नोलॉजी चाहिए होती है। अगर आप सिंपली एक ग्लास लगा दोगे तो फिर उस ग्लास से इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन घटेगा नहीं, वो बढ़ जाएगा। Because अगर मान के चलो आपकी बिल्डिंग पूरी की पूरी ग्लास से कवर्ड है और सनलाइट आ रही है इसके अंदर, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका ग्रीन हाउस क्रिएट हो जाएगा और ग्रीन हाउस क्रिएट होने से जो एनर्जी है वो इसके अंदर ट्रैप हो जाएगी और जब एनर्जी ट्रैप होगी तो इसका टेम्परेचर बढ़ेगा और जब इसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो हमें जो हमारी एसी यूनिट्स हैं उनको ऑन करना पड़ेगा बिल्डिंग के टेम्परेचर को नॉर्मल करने के लिए। तो टेक्नोलॉजी इस तरीके से हो कि लाइट भी आए, उसका मैक्सिमम बेनिफिट भी हो और अंदर का टेम्परेचर जो है वो भी मेंटेन रहे, ना ज़्यादा हो ना कम हो। तो वो है असली टेक्नोलॉजी। ऐसे सिंपली नहीं कि ग्लास लगा दिया। तो उसमें बहुत सारी साइंस का, बहुत सारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है this is done using lighting control systems. मतलब जो लाइट्स हैं उनको चिप के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, जिससे लाइट को डिम किया जा सकता है, लाइट को ब्राइट किया जाता है और जो डे लाइट अवेलेबिलिटी है उसके हिसाब से उसकी ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा किया जाता है। नेक्स्ट है, सिर्फ लाइट की बात नहीं हो रही है, ये बात कर रहा है it also include practice of placing windows और other openings and reflective surfaces so that during day natural light provides more effective internal lighting. मतलब Daylight Harvesting के अंदर सिर्फ ऐसा नहीं है कि डे लाइट के हिसाब से लाइटें ऑन हो जाएं, उनकी इंटेंसिटी या उनकी ब्राइटनेस कम या ज़्यादा हो। इसमें वो चीज़ भी इंक्लूड होती है कि जो बिल्डिंग है उसका डिज़ाइन इस तरीके से हो कि उसमें नेचुरल लाइट आए और बिना हीट ट्रैप किए उसमें सिर्फ लाइट प्रोवाइड करे। मतलब नेचुरल लाइट अगर बिल्डिंग के अंदर आ रही है, that is also part of daylight harvesting technology. अब बात करते हैं कि ये टेक्नोलॉजी काम कैसे करती है। So the daylight harvesting system employs light sensors also known as photocell sensors. तो फोटो सेंसर्स क्या करते हैं? फोटो सेंसर्स ऐसे सेंसर्स होते हैं जिन पे अगर लाइट गिरती है तो वो लाइट को सेंस करके इनके इसके आगे लगे हुए रजिस्टर्स और कैपेसिटर्स की सहायता से जो आगे करंट फ्लो है उसको कंट्रोल करते हैं। अगर करंट फ्लो कंट्रोल होगा तो जो लाइट के अंदर जो बिजली जा रही है वो भी कंट्रोल हो जाएगी और जो इंटेंसिटी है, जो ब्राइटनेस है लाइट की, वो भी कंट्रोल हो जाएगी।
नेक्स्ट पॉइंट है it then sends intensity of light received to the controller. Important point है वो, ये कंट्रोलर है जो एक चिप है which is connected to lightning control system. देखो इसको समझते हैं, यहाँ पे लग गया आपका सेंसर। सेंसर किससे कनेक्ट कर दिया? कंट्रोलर से। कंट्रोलर किससे कनेक्ट कर दिया फिर आपने? लाइट कंट्रोल सिस्टम से। पूरा जो बिल्डिंग का लाइट कंट्रोल है, और वो फिर क्या है, लाइट को ऑन और ऑफ करते रहेंगे। So this is how this technology works. Next point में इसने बता रखा है, जो अभी आपको बताया कि जो कंट्रोल सिस्टम है वो एडजस्ट करेगा इलेक्ट्रिक लाइट्स को automatically according to measured light level की लाइट कितनी है उसके हिसाब से इसको कंट्रोल करेगा। नेक्स्ट है बेनिफिट्स, क्या क्या फ़ायदे हैं अगर हमारे पास Daylight Harvesting Technology. आप सिंपली सोच सकते हो इसमें ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है। सबसे पहली बात तो एनर्जी बचेगी, अननेसेसरी हमें दिन में लाइटें ऑन करके नहीं रखने पड़ेंगी। नेक्स्ट है ग्रेटर कंट्रोल एंड ऑटोमेशन, मतलब आ, जो बिल्डिंग का सिस्टम है वो ऑटोमेटिकली कंट्रोल होगा, आ, किसी को लाइट ऑन ऑफ करने की भी ज़रूरत नहीं है। सेंसर सेंस करेंगे लाइट की इंटेंसिटी, अपने आप लाइट कम और ज़्यादा हो रही है, लाइट भी बच रही है, एनवायरनमेंट भी बच रहा है, तो सबको फ़ायदे हैं, ना किसी आदमी की ज़रूरत है, ऑटोमेटिकली सब कुछ हो रहा है ऑटोमेशन मोड पे। रिड्यूस्ड कार्बन फुटप्रिंट, तो भाई अगर बिजली बचेगी तो थर्मल पावर का कम इस्तेमाल होगा, थर्मल पावर का कम इस्तेमाल होगा, ऑटोमेटिकली कार्बन फुटप्रिंट कम होगा। So this was all about daylight harvesting technology. Thank you for watching. See you in next video. Thank you.